नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के वीडियो लेक्चर में हम कुछ ऐसे हेल्थ प्रॉब्लम और उसके सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, जैसे कि जब आप टॉयलेट करने जाते हैं तो उस दौरान या फिर टॉयलेट करने के बाद वहाँ से जो है वो खून आता है, ब्लीडिंग होती है। दूसरा एक प्रॉब्लम हम देखें तो उठने बैठने में काफ़ी ज़्यादा मुश्किलें आती है। उस दौरान आपको स्पेशली जो एनस का जो पोर्शन होता है वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, मुश्किलें आती है। फिर तीसरा सिम्टम हम देखें तो जो एनस के आसपास एक कठोर गांठ बन जाती है और जो टॉयलेट होता है उसके साथ म्यूकस आता है। तो ये जो सभी सिम्टम्स है वो इंडिकेट करते हैं कि पाइल्स की बीमारी हो सकती है। तो उसका ज़रूर से एक निदान करना ज़रूरी है और प्रॉपर इसके बारे में इलाज ज़रूरी है। तो सीखते हैं डिटेल में और ये सभी टॉपिक्स को कवर करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं पाइल्स की बीमारी के बारे में। तो पाइल्स की जिसको हम बवासीर भी कहते हैं कि एक भयानक रोग है, तो वो दो तरह की होती है। एक खूनी बवासीर होता है और दूसरा बादी बवासीर होता है। और बवासीर की शुरुआत तब होती है जब गुदा और मलाशय क्षेत्र की नसें में सूजन देखने को मिलती है, वो फूल जाती है। तो यहाँ पे जो हम डायग्राम में देखें तो यहाँ पे जो वेन्स आप देख रहे हैं जो एनस रीजन के, तो वहाँ पे जो है वो थोड़ी बहुत स्वेलिंग आ जाती है और उसके कारण एक पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि जिसको हम पाइल्स कहते हैं। तो वहाँ पे दो टाइप के हिमेरॉइड्स बनते हैं, एक इंटरनल बनते हैं और एक एक्सटर्नल बनते हैं। और एक काफ़ी पेनफुल कंडीशन है ये पाइल्स की, कि जिसके अंदर ब्लीडिंग भी होती है, दर्द भी होती है, जलन वगैरह भी होता है और पेशेंट को जो है वो ईचिंग भी होती है, स्पेशली एनस और रेक्टम के पोर्शन में। तो आ, मैंने जैसे अभी आपको समझाया कि यहाँ पे जो अंदर की ओर होता है जिसको हम इंटरनल हिमेरॉइड कहते हैं और जो बाहर की साइड होता है उसको हम एक्सटर्नल हिमेरॉइड्स कहते हैं। तो ऐसे ही आपको बहुत सारी बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनके उपचार के बारे में सीखना अच्छा लगता है। तो अब हमारी जो बुक है डिसीजन ट्रीटमेंट, उसको आप ज़रूर से PURCHASE कर सकते हैं। तो ये बुक में आपको सीखने को मिलेगा अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, निदान कैसे होता है, कौन सी दवाइयाँ उसमें प्रिस्क्राइब की जाती है। तो अफोर्डेबल प्राइस में भी आपको ये बुक मिल जाएगी। तो ऑर्डर करने के लिए ये वाले नंबर पे आप ज़रूर से व्हाट्सअप करें और उसकी सैंपल कॉपी भी आप चेक कर सकते हैं। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं पाइल्स के बारे में कुछ और रीज़न। तो कुछ ऐसे उसके मुख्य कारण जो देखें तो अगर आप डीप फ्राइड और प्रोसेस फूड खाते हैं, मतलब कि महीने में एक आध दो बार खाते हैं तो वो ठीक है, बट रेगुलर आप उस तरह का खाना खाते हैं तो आगे जाके आपको ये बीमारी जो है वो हो सकती है। फिर लंबे समय तक कब्ज़ रहता है तो कब्ज़ के कारण क्या होता है कि जो स्टूल काफ़ी हार्ड हो जाता है तो हार्ड स्टूल के कारण जो रेक्टल का पोर्शन है, एनस का पोर्शन है, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर भी पड़ता है और वहाँ के जो मसल्स होते हैं, वेन्स होती है, वो डैमेज होने लगती है और उसके कारण वहाँ पे सूजन आ जाती है। तो ये एक रीज़न बनता है। अगर किसी को गैस रहता है लंबे समय तक तो भी उसके कारण ये प्रॉब्लम हो सकती है। पाचन संबंधी समस्या मतलब कि आप जो भी कुछ खाना खाते हैं वो अच्छे से डाइजेस्ट नहीं होता, उसके कारण गैस हो जाता है, कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, तो आगे जाके ये प्रॉब्लम हो सकती है। कई बार एक जेनेटिक फैक्टर भी बनता है कि अगर परिवार में किसी को पाइल्स है तो आपको भी आगे जाके ये प्रॉब्लम होने का एक रिस्क रहता है। कुछ और रीजंस हम देखें तो क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन के लंबे समय तक कॉन्स्टिपेशन रहना, क्रॉनिक डायरिया मतलब कि लंबे समय तक डायरिया रहते हैं, आप काफ़ी हैवी वेट जो है वो लिफ्ट करते हैं, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा वज़न जो है वो आप कैरी करते हैं एक साथ, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। प्रेगनेंसी के दौरान ये एक सिम्टम बनता है। कोई ओबेसिटी का पेशेंट है, किसी का वेट काफ़ी ज़्यादा है, या फिर आप ऐसा डाइट लेते हैं कि जिसके अंदर फाइबर कम है, कम फाइबर वाला खाना खाओगे तो क्या होगा, कॉन्स्टिपेशन होगा, और कॉन्स्टिपेशन लंबे समय तक रहेगा तो आगे जाके पाइल्स की समस्या हो सकती है। फिर स्ट्रेनिंग जैसा फील करते हैं आप जब आप स्टूल पास करते हैं, मतलब कि जो स्टूल होता है वो काफ़ी ज़्यादा जब हार्ड हो जाता है तो उसको बाहर निकालने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आती है। जो स्ट्रेनिंग होता है वहाँ के जो मसल्स खींचते हैं तो वो एरिया डैमेज होता है और उसके कारण पाइल्स का प्रॉब्लम हो सकता है। तो सिम्टम्स हम देखें तो जैसे अभी हमने बात की कि जब आप टॉयलेट करने जाते हैं तो उस दौरान या उसके बाद ब्लीडिंग होती है, फिर म्यूकस आता है, ईचिंग होती है वहाँ पे, खुजली जैसा आप फील करते हैं, पेन होता है, जलन होते है, तो ये सब उसके सिम्टम्स बनते हैं। फिर जैसे अभी मैंने आपको समझाया, ये सब सिम्टम्स जो है वो वहाँ पे देखने को मिलते हैं पाइल्स की बीमारी के अंदर। अब सबसे इम्पोर्टेंट जो समझना है कि उसका निदान कैसे होगा, डायग्नोसिस कैसे हो सकता है। तो सबसे पहले ज़रूरी है एक फिजिकल एग्जामिनेशन की जो आपके डॉक्टर है, हेल्थ केयर प्रोवाइडर है, वो अच्छे से पेशेंट को चेक करते हैं और फिजिकली चेक करके वहाँ पे चेक देखते हैं कि किस तरह की कंडीशन प्रोड्यूस हुई है। कई बार वहाँ पे फिंगर टच करके भी वो चेक करते हैं कि किस तरह का वहाँ पे कंडीशन प्रोड्यूस हुई है। सेकंड हम देखिए तो ब्लड टेस्ट ज़रूरी है यहाँ पे कि कोई इन्फेक्शन वगैरह हुआ है या नहीं, वो चेक करने के लिए ब्लड टेस्ट ज़रूरी है।
फिर अगर लंबे समय तक कॉन्स्टिपेशन रहता है और गैस भी रहती है या फिर कुछ इंटेस्टाइन में कुछ प्रॉब्लम्स है तो वो चेक करने के लिए सिग्माइडोस्कोपी का एक ऑप्शन बनता है तो उससे एक एग्जैक्ट रीज़न पता चलता है कि आपके जो इंटेस्टाइन से वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम और उसके कारण ये दिक्कत आ रही है तो वो एक चेक हो जाएगा। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट के बारे में। तो ट्रीटमेंट में ऐसा है कि लगाने वाली क्रीम्स आती है कि वहाँ पे आप एक्सटर्नली वो क्रीम्स लगाते हैं, जेल लगाते हैं, ऑइंटमेंट वगैरह लगाते हैं, वो एक ऑप्शन बनता है कि जो डायरेक्टली वो एरिया में लगाना है। और दूसरा ओरली टैबलेट्स ली जाती है कि जिससे बीमारी जो है वो अंदर से ठीक होती है और बाहर से भी ठीक करने के लिए जेल के ऑप्शंस बनते हैं। तो सबसे पहले टैबलेट की हम बात करें यहाँ पे, तो टैबलेट है यहाँ पे पाइलियम करके एक प्रोडक्ट है कि जिसके अंदर प्रोएंथोसाइनिडिन एंड विटामिन सी है। तो ये टैबलेट पेशेंट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार ले सकता है, उसको इस तरह से प्रिस्क्राइब की जाती है। सेकंड हम देखें तो पाइलियम की सपोजिटरीज भी अवेलेबल है, हेमेरॉइडल सपोजिटरीज जिसका नाम है एमएमसी फार्मास्यूटिकल्स उसको मैन्युफैक्चर करते हैं और एक स्ट्रिप में आपको पाँच सपोजिटरीज मिल जाती है। तो रात को या फिर दिन में एक सपोजिटरी वो एरिया में जो है वो इंसर्ट करनी रहती है। तीसरा यहाँ पे ऑप्शन है पाइलियम की जेल का, कि जैसे मैंने आपको बताया था कि जो क्रीम बाहरी हिस्से में लगाई जाती है और टैबलेट वगैरह आप खाते हैं कि जिससे बीमारी अंदर से भी ठीक होती है और बाहर से भी ठीक होती है। तो पाइलियम की जो क्रीम है वो पेशेंट दिन में दो या तीन बार वहाँ पे लगा सकता है कि जिसके अंदर ट्रॉक्सीरुटीन होता है, कैल्शियम डोबेसाइलेट होता है, जिंक रहता है, फिनाइल रहता है, लिग्नोकेन रहता है और हाइड्रोकॉर्टिसोन रहता है। मतलब कि ऐसे कॉम्बिनेशन इंग्रेडिएंट से कि वहाँ पे हीलिंग का भी काम करते हैं, पेन सेंसेशंस कम करते हैं, जलन कम करते हैं और पाइल्स की की बीमारी, बवासीर की बीमारी को ठीक करने में आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करते हैं। अगर ये से ठीक नहीं होता तो आपके पास एक और ऑप्शन रहता है कि मैनकाइंड की ये प्रोडक्ट है पाइलोरूट करके, तो ये भी पेशेंट जो है वो यूज़ कर सकता है कि जिसका डोज रहता है खासकर दिन में दो या तीन बार आप अप्लाई कर सकते हैं। पांचवा ऑप्शन हम देखें तो एनोवेट का है। एनोवेट जो है वो एंटी हेमेरॉइडल क्रीम है, बैक्लोमिथासोन उसके अंदर साथ में रहता है और ये भी सेम डोज में लगाई जाती है, दो या तीन बार अप्लाई कर सकता है। छठा ऑप्शन है सनोफी के काफ़ी बेस्ट प्रोडक्ट है कि जिसके अंदर बैक्लोमिथासोन है कि जो एक स्टेरॉइड है, फिनाइल है एंड लिग्नोकेन है, मतलब कि एंटीहिस्टामाइन आ जाता है, स्टेरॉइड भी आ जाता है और लोकल एनास्थेटिक्स भी आ जाता है कि जो पेन कम करेगा, सूजन कम करेगा और ईचिंग वगैरह होती है पेशेंट को तो वो भी कम हो जाती है। और यहाँ पे खास लिखा है फॉर एक्सटर्नल यूज ओनली, तो सिर्फ बाहरी हिस्से में उसको लगाना रहता है।
तो यहाँ पे मैं फिर से आपको बताना चाहूँगा कि ऐसे ही आपको अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखना अच्छा लगता है, उनका निदान कैसे होता है, उपचार कैसे होता है तो ये सभी डिटेल में दिया है ये वाली बुक के अंदर, डिसीज़ एंड ट्रीटमेंट, बीमारियाँ और उनका उपचार। तो ये बुक को ऑर्डर करने के लिए आप ये वाले नंबर पे व्हाट्सएप कर सकते हैं। अब समझते हैं आगे टॉपिक पे वापस आते हैं। तो पाइलेक्स फॉर्ट करके यहाँ पे हमारे पास एक टैबलेट का ऑप्शन बनता है कि दो टैबलेट दिन में एक बार या फिर दिन में दो बार पेशेंट ले सकता है। आठवां ऑप्शन बनता है पाइलेक्स का, तो ये पाइलेक्स फॉर्ट है और ये सिंपल पाइलेक्स है, तो दोनों में से कोई भी पेशेंट जो है वो सिलेक्ट कर सकता है। नाइन्थ ऑप्शन हम देखें तो पाइलेक्स फॉर्ट के जो जेल भी अवेलेबल है, जो क्रीम की बात कर रहे हैं, ऑइंटमेंट्स की हम बात कर रहे हैं, तो उसके साथ ही एक एप्लीकेटर आता है। ये एप्लीकेटर का यूज़ करके पेशेंट जो है वो दिन में दो या तीन बार वहाँ पे लगा सकता है। और दसवां ऑप्शन है हडेंसा करके जो ट्यूब आती है, वो भी आप वहाँ पे लगा सकते हैं कि जिसके अंदर थाइमोल रहता है, मेंथॉल रहता है, लिग्नोकेन रहता है, तो ये भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। इलेवेंथ ऑप्शन हम देखिए होम्योपैथिक मेडिसिन का है, तो जो एनल फिशर है वहाँ पे जो सूजन आ चुकी है, पाइल्स की समस्या है, तो उसको ठीक करने के लिए एफ पी ऑइंटमेंट करके ये प्रोडक्ट है, तो वो भी काफ़ी इफेक्टिव साबित होता है। और एफ पी के टैब्स भी अवेलेबल है। तो अगर आप होम्योपैथी के साथ जाने चाहते हैं तो ये भी एक ऑप्शन अच्छा रहेगा कि ये टैबलेट यूज़ करता है पेशेंट और ये जो टैबलेट्स है वो यूज़ करता है कि एक टैबलेट दिन में एक बार या दो बार लेना, और साथों साथ अंदर से ठीक करने के लिए और बाहर से ठीक करने के लिए ऑइंटमेंट एंड टैबलेट का ऑप्शन यहाँ पे बन जाता है। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा है तो यहाँ पे क्लिक करके मेरा ये वीडियो भी आप ज़रूर से देख कर सक सकते थे, वहाँ पे भी आप डिटेल में सीख सकते हैं बीमारियों के बारे में और उनके उपचार के बारे में। So good luck and all the best.